तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी काफ़ी बढ़िया और मज़ेदार होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी को कम समय में अच्छी टीम देने वाले हैं। ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट या फिर आठ नौ मिनट की वीडियो बनेगी। ज़्यादा लंबा इस वीडियो को बनाना नहीं चाहूँगा क्योंकि इस टीम के ज़रिए आप सभी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, मेरा ये दावा रहेगा। क्योंकि इस टीम का प्लेयर्स को मैंने काफ़ी अच्छे से अरसों से देखते आ रहा हूँ और इनको मैं तवज्जो दे रहा हूँ, यानी कि मैं अपने टीम के लिए इनको सेलेक्ट कर रहा हूँ बार बार, तो मुझे अच्छा परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई दे रहे हैं। आज हम किस मैच की प्रिडिक्शन देने वाले हैं? K C C T talent T chain challenger cup. जो टीम जो होने वाली है सीजन चैलेंज है और यहाँ पर एम जी वेरियर्स ये टीम है, कुछ ही देर में स्टार्ट होगी। तुरंत से आप लोग को यहाँ पर ड्रीम इलेवन की प्रिडिक्शन देने वाले हैं, तुरंत से आप लोग टीम बना लीजिएगा। हमेशा की तरह कुछ ना कुछ पहले हम लोग डिटेल्स जानेंगे, मैच स्टेटस देखेंगे और क्या परफॉर्मेंस करते हुए आई है यहाँ पर, कैसे पहुँची है यहाँ पर, ये चीज़ हमें जानना है। सबसे पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट्स बात को जानेंगे जिससे हमें मालूम चल सके कि कौन सी टीम स्ट्रांग है, कौन सी टीम वीक है, कौन से प्लेयर्स अच्छे हो सकते हैं इस और कौन सी हमारी पिच रिपोर्ट रहने वाली है, पेसर अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं या फिर स्पिनर, सब कुछ जानेंगे। सबसे पहले एस जेड एन जो टीम है, यहाँ पर लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा होगा, ये पाँच मैच खेली है, पाँचों मैच को मान लीजिए विन किया, क्योंकि एक मैच को यहाँ पर डाई, मतलब इस मैच को रद्द कर दिया गया था किसी कारण से। यहाँ पर एम जे डब्ल्यू जी डब्ल्यू की बात, टीम की बात कर ले तो यहाँ पर पाँच मैच इन्होंने भी खेला, मान लीजिए उनमें से दो एक मैच को लॉस किया, बाकी मैच को इन्होंने भी एक मैच को टाई होते हुए दिखाई दिया। यहाँ पर दोनों ही टीम आमने सामने में भिड़ने वाली आज के दिन। आपको कमेंट करके बताना है आज कौन सी टीम जीतेगी, एस जेड एन या फिर एम जी डब्ल्यू, कौन सी टीम जीतेगी कमेंट करके बताइएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हम लोग बता देते हैं कि आज की पिच रिपोर्ट बैलेंस होने वाली है। पेसर गेंदबाज हमेशा की तरह इस पिच पर परफॉर्मेंस करेंगे, हालांकि स्पिनर भी विकेट ले लेते हैं बट पेसर काफ़ी अच्छा रहेंगे। निन्यानवे एवरेज रन है यहाँ पर, टोटल विकेट छियालीस, इकतीस पेसर्स ने लिया है, बाई स्पिनर जो है सिर्फ पंद्रह लिए हैं। और हेड टू हेड की बात कर ले, आमने सामने कितनी बार भिड़े हैं, सिर्फ एक बार मौका मिला आमने सामने भिड़ने का, जिसमें से दोनों ही मतलब जो मैच है डाई हो चुका है, यहाँ पर ड्रॉ हो गया था, ठीक है, टाई और ड्रॉ मतलब ड्रॉ हो चुका था। यहाँ पर आप लोग देखे होंगे तीसरा मुकाबला यहाँ पर दोनों का मैच होगा, तीसरा, ये दोनों ही मैच टाई हो गया था। तो यहाँ पर इसीलिए आमने सामने में कोई भी मैच जीती नहीं है। तो आपको बताना है कमेंट करके कि इस मैच को कौन विन करने वाला है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, चलते हैं प्लेयर्स की तरफ, सिलेक्शन करते हैं। सबसे पहले हमें मालूम चला कि बैलेंस पिच है, स्कोर कम बन रहा है, प्लेयर्स को हमें बॉलिंग या फिर ऑलराउंडर वाले सेक्शन से ज़्यादा उठाना है। सबसे पहले आपको मैं मोहम्मद की तरफ जाना बेहतर समझूंगा, क्योंकि देखिए एच मोहम्मद प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, मोहम्मद काफ़ी अच्छे बढ़िया प्लेयर है, काबिलियत वाले हैं, काबिल है खिलाड़ी ये, और आपको किसी भी पिच पर अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है। तो काबिल खिलाड़ी को हमेशा अपने टीम के लिए सिलेक्ट करें आप लोग मेरी तरह। मुश्ताक की तरफ जा सकते हैं, आई मुश्ताक भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, बड़ा प्लेयर है। दोनों में से आपको एक प्लेयर को चूज़ करना है, तो एच मोहम्मद आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं। चलते हैं बैटिंग वाले सेक्शन में।
दोस्तों हम लोग बैटिंग वाले सेक्शन में आ चुके हैं। अब चलते हैं हम लोग बैटिंग वाले सेक्शन में तो आ गए हैं। अब हमें इसमें से किसको उठाना है ये हमें जानना ज़रूरी है। देखिए सबसे पहले के भट्ट की तरफ आपको ज़रूर जाना है। के भट्ट थोड़ा सा ओल्ड प्लेयर हैं बट अच्छा परफॉर्मेंस करके आपको हर मैच में देते हैं। ओल्ड वाले जो प्लेयर रहते हैं, ओल्ड इज़ गोल्ड दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड, बट ज़्यादा ओल्ड को नहीं लेना है, थोड़ा सा ओल्ड ओल्ड प्लेयर को रखें। और ये प्लेयर जो है हर परफॉर्म मतलब हर मैच में जितना मैच खेला अभी फ़िलहाल में सभी मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस रहा है इस प्लेयर का, तो ज़रूर रखिएगा अपने टीम में। और पिच पे पिच के ऊपर भी इनका काफ़ी अच्छा रहा। कलील की तरफ भी जा सकते हैं, एफ मीर की तरफ भी, नीचे भी कुछ खास खास प्लेयर हैं। तो मेरे हिसाब से आपको ऊपर के तीनों प्लेयर्स को रखना ज़रूरी है, क्योंकि तीनों का परसेंटेज लेवल काफ़ी हाई है और साथ ही साथ तीनों का परफॉर्मेंस भी काफ़ी हाई है। के भट्ट, एक आई कलील और एफ मीर, ये तीनों प्लेयर आपको बैटिंग वाले सेक्शन से अच्छा परफॉर्मेंस कर कर दे सकता है। तो इन तीनों को आपको अपने टीम में ज़रूर रखना है, ठीक है। ये चीज़ आप लोग समझ रहे होंगे। अब यहाँ पर ऑलराउंडर वाले सेक्शन में आ जाते हैं, तो एम हिस्मन को, एन प्रकाश, ये दोनों प्लेयर को, ये दोनों आप कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि एक यहाँ पर स्पिनर है और एक यहाँ पर पेसर गेंदबाज है। लेकिन बात क्या आता है ना कि ये पेसर गेंदबाज है एन प्रकाश और एम हिस्मन जो है स्पिनर गेंदबाज है। अब इनको हम लें क्यों? देखिए ये परफॉर्मेंस बहुत अच्छा कर रहे हैं, इनका भी जितना मैच खेला है अभी फ़िलहाल में सभी मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस रहा है। तो हमें उन्हीं प्लेयर्स को लेना है जिसका परफॉर्मेंस अच्छा रहा हो और हमें वो प्लेयर हमें पॉइंट दे रहा हो। बस हमें पॉइंट से मतलब होना चाहिए। पिछला फैंटेसी पॉइंट शायद सौ पॉइंट दिया था इन्होंने अकेले दोनों ही प्लेयर ने, तो हमें पॉइंट से मतलब है। तो ये दोनों प्लेयर आपके लिए बेस्ट हो सकते हैं। कुमरा बोलोंडा की तरफ भी जा सकते हैं और नीचे की ओर आते हैं आर खान की तरफ भी जा सकते हैं। थोड़ा सा रिस्की प्लेयर है बट आपके लिए ये बेस्ट हो सकता है, ठीक है। आर खान पेशर गेंदबाज है, तो आपको सभी प्लेयर को सेफ नहीं रखना है दोस्तों। यहाँ पर देखिए अगर आप लोग ओवर कुंडली की तरफ जाते हैं तो थोड़ा सा सेफ, सभी प्लेयर को सेफ रखते थे, लेकिन आपको आर सिंह की तरफ मैंने लेके गया क्योंकि थोड़ा सा रिस्की प्लेयर अपनी टीम में रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर आप लोग मेरी बात को समझ रहे होंगे। अब यहाँ पर हम लोग बॉलिंग वाले सेक्शन में चलते हैं। देखिए आप लोग एस राजा शाह की तरफ जा सकते हैं, स्पिनर गेंदबाज है, बट मेरे हिसाब से इनको लेना थोड़ा सा गलती हो सकता है, तो इनको ड्रॉप करना है मेरा। प्लथान प्लथनाथ इनको ज़रूर रखेंगे अपने टीम के लिए, पेशर गेंदबाज है, अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है। नीचे कुछ खास बॉलर दिख रहे नहीं है, तो आपको ऑलराउंडर वाले सेक्शन में चलना है और आप, आप एक सेफ प्लेयर को रख सकते हैं, ओवर ओवरा ओरेन वंकुंडिल। दोस्तों ओवर कुंडिल नाम है, ए ओवर कुंडिल काफ़ी अजीब नाम है बट काफ़ी अच्छा प्लेयर है। बट थोड़ा सा हमने पिछला मतलब अभी फ़िलहाल में नहीं लिया था क्योंकि हमें सब सेफ प्लेयर लग रहे थे, लेकिन यहाँ पर बॉलर अच्छे परफॉर्मेंस नहीं करते हैं, इसलिए हम लोग इसको भी रख लेते हैं। बॉलिंग वाले सेक्शन से एस राजा की ही तरफ चलेंगे। तो हमारी जो टीम है यहाँ पर बनकर तैयार हो गई।
अब दोस्तों यहाँ पर मेन मुद्दा क्या आता है हम लोगों के लिए, मेन मुद्दा यही है कि अगर इसमें से कोई भी प्लेयर गलती से चेंज हो गया या फिर किसी कारण से उसको बैठा दिया गया, अनअनाउंस्ड प्लेयर रहा हमारे टीम से, तो उसकी जगह पर हमें बिल्कुल जीरो पॉइंट मिलने वाला है। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि अच्छा विनिंग्स करे तो उसकी जगह पर दूसरा टीम मैं आपको बना कर दूंगा, लेकिन कैसे, उसी टाइम मैं आपको वीडियो बनाकर तो तुरंत दे नहीं सकता, क्योंकि आधा घंटा पहले ही एक लाइनअप आती है। आप लोगों को भी मालूम होगा, आप लोग dream11 खेलते हैं तो लाइनअप आती है, फिर उसमें से चेंज करना पड़ता है। पर आप लोगों को मालूम तो होगा कि मैं अगर मान लीजिए आधा घंटा पहले मालूम चलता है, मैंने दस मिनट का वीडियो बनाया, फिर उसके लिए आपको फिर अपलोड किया, फिर टाइम लगा, एडिट किया, काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो फिर वैसे ही मैच ख़त्म, मैच स्टार्ट हो जाएगा, तो फिर आप लोग उस कॉन्टेस्ट में हिस्सा नहीं ले पाओगे। इसीलिए मैं शॉर्ट में आपको बताऊं कि टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। टेलीग्राम को ज्वाइन करिएगा तो आपको तुरंत से वहाँ दूसरी टीम बना कर देंगे। और टेलीग्राम को ज्वाइन करना कैसे है, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, जल्दी से ज्वाइन कर लो और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि वर्ल्ड कप की सभी टीमें आप लोगों को इसी चैनल के द्वारा दी जा रही है। आईपीएल आने वाला है कुछ महीनों के बाद, आप लोगों को मैं हंड्रेड परसेंट श्योर करके दावा करता हूं दोस्तों कि आईपीएल में दो से चार मैच आप लोग विन करेंगे। और ये एक दो लाख रुपये वाला नहीं, दो करोड़, चार करोड़, पाँच करोड़ ऐसे पर कमाओगे, पक्का बता रहा हूँ, दावा रहेगा मेरा। आप लोगों के लिए आईपीएल के लिए तैयार कर रहा हूँ। आप लोग हमेशा सोचे आगे के लिए, पीछे का नहीं सोचना है, आपको हमेशा आगे के लिए सोचना है, ठीक है। तो मेरा बात जहाँ तक लगभग समझ में आ ही चुका होगा, तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना और बेल वाले नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना और कमेंट में बताना कौन सी टीम जीतने वाली है और कौन सी टीम हारने वाली है। और दूसरी चीज़ कि आपको टेलीग्राम को फॉलो करना है। अब चलते हैं कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की तरफ, सब कुछ आपको समझा दिए हैं फिलहाल। देखिए कैप्टन वाइस कैप्टन आपको हमेशा अच्छा बनाना चाहिए, ताकि आपका कैप्टन वाइस कैप्टन सही रहेगा तो आपकी टीम भी अच्छी रहेगी। कैप्टन आपको दुगना पॉइंट देता है, वाइस कैप्टन आपको डेढ़ गुना पॉइंट देता है, तो आपका ये पॉइंट जो ज़्यादा दे रहा है वो आपको खाली ना जाए दोस्तों। क्योंकि देखिए किसी भी कॉन्टेस्ट को अगर विन करना है तो अगर आपका कैप्टन वाइस कैप्टन सही नहीं रहा, फ्लॉप रह गया, तो आप उसको विन नहीं कर पाएंगे। ये भी हो सकता है कि आप लोग लॉस का भी सामना कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको कैप्टन वाइस कैप्टन हमेशा सोच समझ के अच्छे से बनाना चाहिए, क्योंकि देखिए टीम तो आप लोग बढ़िया बना लिए, लेकिन सोचते हो तो कैप्टन वाइस कैप्टन में थोड़ा सा फ्लॉप हो जाते हैं। तो टीम आप लोग बना दिए बढ़िया, तो कैप्टन वाइस कैप्टन चूज़ करने में क्या दिक्कत है, कुछ भी दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा मेहनत करें हो जाएगा। वही चीज़ मैं आपको मेहनत करके यहाँ पर दे रहा हूँ। देखिए कैप्टन आपको बनाना है एन प्रकाश को, वाइस कैप्टन आपसे भी थोड़ा सा रिस्की प्लेयर को आपको बनाना ज़रूरी रहेगा। यहाँ पर आप सब देखते हैं कुमार कुमारा बोल नाम है इनका, आधा ही नाम लिखा है यहाँ पर, कुमारा बोल, जो कि पेशा गेंदबाज है, बैटिंग भी करते हुए यहाँ पर दिखाई देंगे। तो आपको इन्हीं जैसे प्लेयर्स को कैप वाइस कैप्टन के लिए सेलेक्ट करना है और सेफ प्लेयर आपको कैप्टन सेलेक्ट करना है, जो कि सेफ है, काफ़ी अच्छा पॉइंट खेल रहा है, अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है, काफ़ी लोगों ने इनको कैप्टन बनाया है और अपनी टीम के लिए भी सिलेक्शन किया है। लेकिन ये जो है कुमारा बोल थोड़ा सा रिस्की प्लेयर है, काफ़ी कम लोगों ने इनको अपने टीम के लिए लिया है, प्लस काफ़ी कम लोगों ने वाइस कैप्टन सेलेक्ट किया है। तो आपको इस तरह से कॉम्बिनेशन के साथ वाइस कैप्टन और कैप्टन सेलेक्ट करना चाहिए। तो यही आज की हमारी बेहतरीन टीम थी, कैप्टन वाइस कैप्टन भी यही है।
अगर आपका मन कुछ और कह रहा है, आपको लग रहा है कि कैप्टन मैं मोहम्मद को बनाऊंगा तो अच्छा होगा, वाइस कैप्टन मैं कलील को बनाऊंगा तो अच्छा होगा, तो आप लोग बेझिझक बनाएं, क्योंकि बाद में पछतावा बहुत होता है दोस्तों। बहुत सारे लोगों को मैं देखा हूँ, मैंने खुद स्टार्टिंग में जब मैं स्टार्ट किया था तो मैं भी कभी-कभी पछतावा करता था। जब मैं वीडियो देखता था किसी का तो उसने कह दिया कि भाई ये बनाओ अच्छा रहेगा, वो नहीं अच्छा रहेगा, तो मैं सुन लेता था और मैं सोचता था कि मैं इसको बनाता था तो आज मेरा अच्छा अच्छा खासा मेरे पास पैसा होता, प्रॉफिट में रहता मैं। तो आपको ऐसा सोचना नहीं है, आप अगर आपके मन में कह रहा है, आपका दिल कह रहा है कि आप इसको बनाओ तो इसको बनाओ, क्योंकि बाद में पछतावा बहुत होता है। आपको मैं एग्जांपल के तौर पर बताऊं, अगर आप लोग गिरने के बाद पछताओगे ना तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसीलिए आपको सीधा संभल के चलना है, संभल के चलिए, गिरेंगे ही नहीं, पछतावा भी नहीं होगा। उसी तरह से ये चीज़ भी। तो हमारे इस टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।